गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। आज हम लोग जो है पढ़ेंगे यथार्थवाद एवं अति यथार्थवाद के बारे में, और साथ ही जो है हम लोग इसके साथ ही साथ एक अलग टॉपिक भी कवर करेंगे जो हमारा होगा भविष्यवाद एवं जंगलवाद। तो क्या है यथार्थवाद और अति यथार्थवाद और किसे कहते हैं भविष्यवाद और जंगलवाद? तो आइए इस टॉपिक में हम लोग वन बाय वन समझते हुए चलेंगे और साथ ही साथ प्रश्नोत्तरी के क्वेश्चनों को, जिसे एमसीक्यू कह सकते हैं, कवर करते हुए चलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। कौन यथार्थवादी चित्रकार चित्रकार के साथ साथ सुप्रसिद्ध व्यंग्य चित्रकार भी था? तो सही विकल्प है दाऊद मेयर। तो कौन था दाऊद मेयर? तो दाऊद मेयर का पूरा नाम था होनोर दाऊद मेयर। एक प्रतिभाशाली प्रिंट मेकर, कार्टूनिस्ट, चित्रकार और मूर्तिकार सब कुछ था, और साथ ही साथ ये जो है यथार्थवादी चित्रकार भी था। दो वकील कृति है, तो दो वकील जो कृति है वो है दाऊ मेयर की। नेक्स्ट, दाऊ मेयर बाहरी आकार को लेकर नहीं बल्कि अनुभूति के आधार पर चित्रों को बनाता था और उसकी यह विशेषता जो है फ्रेंच कला में अद्वितीय थी। उसने न्यायालय में कार्य किया था और उसका मत था कि संसार में वकील के चलते मुख से बढ़कर कोई विचित्र वस्तु नहीं है। तीसरी श्रेणी का डिब्बा कृति का चित्रकार कौन है? तो इसका चित्रकार है दाऊ मेयर। नेक्स्ट, विकास भट्टाचार्य ने किस वाद में चित्रण कार्य किया? तो इन्होंने कार्य किया है अति यथार्थवाद में। तो विकास भट्टाचार्य कौन है, इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग डीप में जानकारी लेंगे। तो विकास भट्टाचार्य का जो जन्म है वो हुआ था 1940 में। उन्नीस में इन्होंने इंडियन कॉलेज ऑफ art से स्नातक किया। उसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ से इसी कॉलेज में कला विभाग के अध्यापन का कार्य भी किया। इन्होंने भारतीय कला में यथार्थवाद की वापसी की। अब विकास भट्टाचार्य ने कम समय में ही अपनी डाल सीरीज के व्यावसायिक सफलता प्राप्त की। इनकी कृति दुर्गा सीरीज थी। निम्न चित्रकारों में से कौन अति यथार्थवाद से प्रभावित है? तो विकास भट्टाचार्य जो है अति यथार्थवाद से प्रभावित हैं। नेक्स्ट, फ्रायड के सिद्धांत एवं मनोविश्लेषणात्मक ज्ञान ने किस प्रकार के चित्रों का विकास किया है? तो ये किया है अति यथार्थवादी चित्रकार।
नेक्स्ट, साल्वाडोर डाली 1904 से नवासी विश्वविख्यात चित्रकार थे जिन्होंने अति यथार्थवादी चित्रकारी को जन्म दिया। उनके चित्रांकन में अवचेतन के पीछे यथार्थ का असल कारण उन पर फ्रायड के लेखन का असर है। उन्होंने फ्रायड के अध्ययन से ही स्वप्न की कल्पना तरंगों के कलात्मक महत्व को पहचाना। इनके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों में जलता हुआ जिराफ, द बर्निंग जिराफ 1935 में जो है इसको उन्होंने चित्रित किया। गृह युद्ध की पूर्व सूचना तथा ईसा का क्रूसारोपण साल्वाडोर डाली के प्रसिद्ध चित्र हैं। आंद्रे बेत्रो ने लिखा, मेरा विश्वास है कि भविष्य में प्रत्यक्ष रूप से विरोधी आस्थाएं स्वप्न व जागृत निरपेक्ष यथार्थ में यानी अति यथार्थ में एक रूप होंगी। द बर्निंग जिराफ चित्र के चित्रकार का नाम है द बर्निंग जिराफ, तो ये हैं डाली। नेक्स्ट, साल्वाडोर डाली। अति यथार्थवाद के किस चित्रकार ने फ्रायड के अध्ययन से ही स्वप्न की कल्पना तरंगों के कलात्मक महत्व को पहचान लिया था? तो ये हैं साल्वाडोर डाली। नेक्स्ट, स्पेन का अति यथार्थवादी कलाकार कौन था? तो ये थे साल्वाडोर डाली। नेक्स्ट, सॉरी, निम्न में से कौन साल्वाडोर डाली का है? तो इनमें से, सॉरी, निम्न में से कौन साल्वाडोर डाली का है? तो सही विकल्प है option A, the persistence of memory, the persistence of memory. Next, प्रमुख अति यथार्थवादी चित्रकार का नाम बताइए। तो ये है साल्वाडोर डाली। नेक्स्ट, साल्वाडोर डाली किस कला आंदोलन से संबंधित थे? तो ये अति यथार्थवाद से संबंधित थे। साल्वाडोर डाली एक चित्रकार था, तो ये था अति यथार्थवाद का। नेक्स्ट, परसिस्टेंस ऑफ प्लेजर चित्र का कलाकार कौन था? तो एक्चुअल में इसका कलाकार कोई भी नहीं है, क्योंकि ये जो रचना है ये रचना गलत लिखा हुआ है। द परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी नाम से जो है रचनाएं हैं। नेक्स्ट, मेल्टिंग वॉच किसकी पेंटिंग है? तो ये पेंटिंग है साल्वाडोर डॉली का। Next, autobiography diary of a genius किसकी आत्मकथा है? तो ये आत्मकथा है साल्वाडोर डाली की। नेक्स्ट, अति यथार्थवाद को किसने विकसित किया? तो अति यथार्थवाद को विकसित किया है ब्रेतो ने। आइए ब्रेतो के बारे में जानते हैं, कौन था ब्रेतो। तो अति यथार्थवादी कला को विकसित करने का श्रेय जो है फ्रेंच लेखक और कवि आंद्रे ब्रेतो को है। 1924 में आंद्रे ब्रेतो ने अति यथार्थवाद का जो है प्रथम घोषणा पत्र प्रकाशित किया। संक्षेप में उनका जो निष्कर्ष था वो विशुद्ध स्वयंचालित मनोवैज्ञानिक क्रियाओं से भाषण, लेखन, चित्रण या अभिव्यक्ति के अन्य माध्यमों द्वारा सत्य रूप में प्रकट किया जा सकता है। इनमें से अति यथार्थवादी कलाकार नहीं है। तो जो अति यथार्थवादी कलाकार है वो जैक्सन पोलाक नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जैक्सन पोलाक एक प्रतिभाशाली अमेरिकी चित्रकार थे, वह एक अमूर्त अभिव्यंजनावादी हैं। तो जैक्सन पोलाक जो है अभिव्यंजनावादी कलाकार हैं। नेक्स्ट, अति यथार्थवाद के अंतर्गत फ्रोताज पद्धति का किसने आविष्कार किया? तो ये आविष्कार किया है मैक्स अर्नस्ट ने। किस अति यथार्थवादी चित्रकार ने the wall of the moon भित्ति चित्र पेरिस में यूनेस्को इमारत पर बनाया है? तो इसका सही विकल्प है विकल्प ए, जॉन मीरो। कौन था John Miro? John Miro the wall of the moon भित्ति चित्र पेरिस में यूनेस्को इमारत पर बनाया। जॉन मीरो का जो जन्म है वो अठारह सौ तिरानवे में बार्सिलोना, जो कि स्पेन में है, हुआ था। उन्नीस सौ सत्तावन में यूनेस्को की वास्तु और कला पर काम करने वाली समिति ने अपने मुख्यालय की सजावट के लिए ग्यारह कलाकारों का जो है चयन किया, जिसमें से अति यथार्थवादी चित्रकार जॉन मीरो भी एक थे। उन्होंने मुख्यालय की दीवारों पर दो भित्ति चित्र the wall of the moon और the wall of the sun बनाए। इसके लिए उन्हें गुगनेइनुस गुगनेइनिम पुरस्कार प्रदान किया गया। जॉन मीरो ने 1944 ईस्वी में सर्वप्रथम मिट्टी के पात्रों को बनाया था। नेक्स्ट, चांद को देखकर भौंकता हुआ कुत्ता किस चित्रकार की जो है कृति है? तो ये कृति है जॉन मीरो की।
नेक्स्ट, पत्थर तोड़ने वाले कृति के कलाकार का नाम क्या था? तो ये था कुर्बे। कौन था कुर्बे? आइए जानते हैं। फ्रांसीसी चित्रकार कुर्बे यथार्थवाद रियलिज्म का प्रमुख चित्रकार था। इसने पेंटर इन द स्टूडियो तथा पत्थर तोड़ने वाले नामक प्रसिद्ध चित्र को जो है चित्रित किया था। साथ ही महत्वपूर्ण तथ्यों के अनुसार 1844 ईस्वी में राष्ट्रीय प्रदर्शनी में कुर्बे के चित्र कुत्ते के साथ चित्रकार को स्वीकृति प्रदान की गई थी। ओरना का भोजन चित्र पर कुर्बे को पुरस्कार प्राप्त हुआ था। कुर्बे के प्रमुख चित्र हैं स्नानमग्न युवती, तोता व तरुणी, सेन नदी के किनारे पर दो महिलाएं, ओरना के दफन संस्कार, चित्रकार का कार्यकक्ष आदि। प्रसिद्ध लेखक अपोलिनियर ने कुर्बे को घनवाद का जनक माना है। नेक्स्ट, यथार्थवाद का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो ये था कुर्बे। नेक्स्ट, निम्न में से कौन भूदृश्य चित्रकार है? तो ये है कोरो। तो कोरो कौन है, आइए समझते हैं। जीन वैपरिस्टिक कैनिले कोरो एक फ्रांसीसी जो है भूदृश्य चित्रकार था। कोरो यथार्थवाद तथा स्वच्छंदतावाद आंदोलन से जुड़ा था। Women with a pearl Corot द्वारा चित्रित प्रसिद्ध चित्र है। वर्तमान में यह जो है लूव्र संग्रहालय पेरिस में है। नेक्स्ट, भविष्यवाद एवं जंगलवाद। तो भविष्यवाद और जंगलवाद से संबंधित कुछ क्वेश्चनों को करेंगे और आगे बढ़ेंगे। कौन सा कला आंदोलन गति पर आधारित था? तो ये था भविष्यवाद, गति पर आधारित था। आइए जानते हैं किस तरीके से। इटली की आधुनिक कला का जो आरंभ है वो भविष्यवाद से हुआ। उसके प्रणेता फिलिप्पो तोम्मासो मारिनेत्ती थे। फिलिप्पो तोम्मासो मारिनेत्ती थे। मारिनेत्ती का संदेश था, हमारा निश्चित मत है कि नए सौंदर्य ने दुनिया की शोभा बढ़ाई। यह है गति का सौंदर्य। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में देखते हैं, भविष्यवाद के वैचारिक आदर्श थे संकट से प्यार, आक्रामकता, युद्ध की प्रशंसा, देशभक्ति, जीवन के अन्यायों का औचित्य व गौरव। भविष्यवादी चित्रकला का प्रथम जो घोषणा पत्र था वर्ष 1910 में ट्यूरिन में प्रकाशित हुआ। साथ ही साथ मारिनेत्ती मिलान ने पोएशिया नाम की पत्रिका का प्रकाशन शुरू करके प्रतीकवादी साहित्य का प्रसार किया। नेक्स्ट, भविष्यवाद आधुनिक कला का आंदोलन किसके द्वारा आरंभ किया गया? तो ये आरंभ किया गया है इटली के कलाकारों के द्वारा। नेक्स्ट, भविष्यवाद किस देश में प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ इटली में। भविष्यवाद अर्थात फ्यूचरिज्म का उद्भव किस देश में हुआ? तो इटली में हुआ। नेक्स्ट, भविष्यवादी चित्रकार का नाम बताइए। तो जो भविष्यवादी चित्रकार है उसका नाम है कार्लो कारा। कौन प्रसिद्ध फाउज्म का कलाकार था? तो ये था हेनरी मातिस। ये फाउज्म का जो है प्रसिद्ध कलाकार था। फाव फ्रेंच भाषा का शब्द है जिसका अर्थ जंगली होता है। फाव जो है फ्रेंच भाषा का शब्द है जिसका अर्थ जंगली होता है। और फ्रांसीसी चित्रकार हेनरी मातिस एक प्रसिद्ध फाववादी अर्थात जंगली चित्रकार था। जंगलवाद के साथ साथ इसका जुड़ाव प्रभाववाद से भी था। Women with the hat Henry का, हेनरी मातिस का प्रसिद्ध चित्र है। कौन सा? Women with a hat. Next, Matisse किस कला आंदोलन के अग्रणी थे? तो मातिस जो है भाववाद के अग्रणी थे। मातिस किस कला आंदोलन का कलाकार था? तो ये था जंगलवाद का कलाकार। नेक्स्ट, हेनरी मातिस किस कला आंदोलन से संबंधित है? फाउज्म या जंगलवाद। जंगलवादी चित्रकार का नाम बताइए। तो जंगलवादी चित्रकार का जो नाम है वो मातिस है। फाववाद का सबसे पुराना या सबसे प्रमुख चित्रकार कौन था? तो ये था मातिस। मातिस का डांस चित्र किस संग्रहालय में है? तो ये चित्र जो है museum of the modern art New York संग्रहालय में है। नेक्स्ट, हरी पट्टी किसका चित्र है? तो हरी पट्टी जो है हेनरी मातिस का जो है चित्र है। जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग किसकी है? तो ये है हेनरी मातिस की। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।